हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है अपने यूट्यूब चैनल crazy study by Vishal पर। दोस्तों, RBI का जो ऑफिस अटेंडेंट है उसके जो एग्ज़ाम है उसका एग्ज़ाम 9 और 10 तारीख को है। और इस 9 और 10 तारीख को दोस्तों जो एग्ज़ाम सेंटर है, जो आपका एग्ज़ाम हॉल है, उसमें दोस्तों जो इम्पोर्टेंट चीज़ लेके जानी है, जिसकी वजह से दोस्तों आपको एग्ज़ाम सेंटर में आपको दोस्तों जाने दिया जाएगा, आपको नहीं रोका जाएगा अगर आप ये सारी चीज़ें लेकर जाएंगे। ठीक है दोस्तों, ये जो चीज़ें हैं दोस्तों ये आपको लेकर जानी है, नहीं तो आपको एग्ज़ाम सेंटर में दोस्तों आपको घुसने नहीं दिया जाएगा। इसके बारे में दोस्तों मैंने बहुत विस्तार से बताया है, क्योंकि जो RBI का जो ये ऑफिस अटेंडेंट एग्ज़ाम है इसमें कुछ ज़्यादा ही चीज़ें हैं जो आपको लेकर जानी पड़ेगी। तो मैं बताता हूँ कि आपको क्या-क्या लेकर जाना है। RBI office attendant जो रिक्रूटमेंट थी 2021 की, उसमें दोस्तों आपको सेंटर में क्या-क्या लेकर जाना है मैं आपको बताता हूँ। तो ये चीज़ें हैं दोस्तों जो आपको लेकर जानी है। सबसे पहले नंबर पे दोस्तों आपको ध्यान रखना है कि आपका जो admit card या कॉल लेटर है उस पर आपका लॉगिन आईडी या पासवर्ड लिखा है या नहीं लिखा। दोस्तों अगर ये लिखा है तो बहुत अच्छी बात है, और अगर नहीं लिखा तो जहाँ पे आपका टेस्ट होगा, जो आपका एग्ज़ाम सेंटर पड़ेगा दोस्तों, उस पर जो है ये लिखा होगा कि आपका लॉगिन आईडी और पासवर्ड क्या है। उसके बाद दोस्तों दूसरे नंबर पर जो आपको ध्यान देना है वह यह है कि जो आपको फ़ोटो है, फ़ोटो आपको जो आपका कॉल लेटर में स्पेस दी गई है उस पर आपको दूसरी फ़ोटो के साथ चिपकानी है। यानी दोस्तों इस तरफ तो आपकी फ़ोटो लगी हुई है, लेकिन ये जो दूसरी तरफ है इस तरफ आपको एक फ़ोटो ज़रूर लगानी है जो कि सेम होगी ये वाली। ठीक है दोस्तों, सेम फ़ोटो जो है वो आपको लगानी है इस जगह पे। ठीक है, नेक्स्ट इसमें दोस्तों है फ़ोटो आइडेंटिफिकेशन कार्ड चाहिए जो कि फ़ोटो कॉपी के साथ। दोस्तों अगर आपके पास जो भी फ़ोटो आइडेंटिफिकेशन कार्ड है, जैसे आधार कार्ड, पहचान पत्र या बैंक की कोई कॉपी होगी दोस्तों, वो वो लेके जाना है आपको, जिसकी आपको दोस्तों एक फ़ोटो कॉपी भी लेकर जानी है जो आपको कॉल लेटर के साथ स्टेपल कर देनी है। कॉल लेटर जो होगा दोस्तों उसके साथ उसके साथ आपको इसे स्टेपलर कर देना है। ठीक है दोस्तों, तो ये फ़ोटो आइडेंटिफिकेशन कार्ड जो है ये आपको लेकर जाना पड़ेगा। नेक्स्ट इसमें दोस्तों जो लेकर जाना है वो बॉल पेन लेकर जाना है दोस्तों, जो कि ब्लू या ब्लैक दोनों में से कुछ भी हो सकता है। तो आपके पास जो भी पेन हो वो आप ले जा सकते हैं, और दो पेन तो एटलीस्ट दोस्तों लेकर ही जाना। वैसे तो वह एक जाने ही देंगे, लेकिन आप एटलीस्ट दो पेन लेकर जाना। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट इसमें दोस्तों जो हमें ध्यान रखना है वो कॉल लेटर के बारे में, जो कि आपकी वर्किंग शीट है। कॉल लेटर और वर्किंग शीट दोस्तों आपको जो है ड्रॉप बॉक्स में डाल देनी है आपके एग्ज़ाम ख़त्म होने के बाद। यानी दोस्तों जो आपका कॉल लेटर है वह आपसे एग्ज़ाम ख़त्म होने के बाद आपसे ले लिया जाएगा। आप एग्ज़ाम सेंटर से कोई भी चीज़ नहीं ले जा पाएंगे। ठीक है दोस्तों, आप कॉल लेटर घर वापस नहीं ले जा पाएंगे। जो आपसे वर्किंग शीट जिस पर आप काम करोगे वह और कॉल लेटर आपसे वो लोग ले लेंगे। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट इसमें दोस्तों आपको ध्यान रखना है, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, कि आपको समय से 30 मिनट पहले पहुंचना है। कई स्टूडेंट्स दोस्तों ऐसे होते हैं जो काफ़ी लेट पहुंचते हैं और उनको गेट से ही मना कर दिया जाता है, फिर जो उनके सपने होते हैं वह टूट जाते हैं। तो दोस्तों आपको ऐसी गलती नहीं करनी है, आपको 30 मिनट पहले पहुँचना है जो आपके एडमिट कार्ड पर डेट है, यानी एग्ज़ाम हॉल के अंदर आपको दोस्तों घुस जाना है 30 मिनट पहले। ठीक है दोस्तों, ये मत सोचना कि बाहर बैठे रहें बाहर बैठे रहें। दोस्तों आपको बाहर नहीं बैठना है, आप 30 मिनट का अगर आपके पास टाइम है तो आप अंदर जा सकते हैं। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट जो है दोस्तों इसमें आपको एक चीज़ और ध्यान रखनी है कि जो आपका सिग्नेचर है और जो आपका लेफ्ट थंब है, लेफ्ट थंब यानी दोस्तों जो उल्टे हाथ का अंगूठा है, वह आपको ये जो खाली स्पेस आपके कॉल लेटर में दिया गया है चौकोर से बॉक्स में, उसमें आपको ज़रूर लगाना है। ठीक है दोस्तों, जो ये जो लेफ्ट थंब है और सिग्नेचर है दोस्तों, ये दो चीज़ जो है ये आपको ज़रूर करनी है। ठीक है दोस्तों, या तो ये आप घर से करके जाएँ या फिर एग्ज़ाम सेंटर में जो इनविजिलेटर हैं उनसे पूछकर आप इसको लगा सकते हैं। ठीक है दोस्तों, उसके बाद जो सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ बन के आती है दोस्तों वो ये है कि सबसे अनोखी स्टैंप पैड दोस्तों जो आपको इसमें लेके जानी है, जो कि आपको अपनी तरफ से ही लेकर जानी है। दोस्तों जो स्टैंप पैड है वह ब्लू या ब्लैक कलर की कोई सी भी हो सकती है, कुछ इस तरह की होती है दोस्तों स्टैंप पैड। ये है दोस्तों स्टैंप पैड जो कि ब्लू या ब्लैक दोनों तरह की हो सकती है। तो आपको दोस्तों ये खुद लेकर जानी पड़ेगी। एग्ज़ाम सेंटर वालों ने अपने कॉल लेटर में साफ कहा है कि हमारी तरफ से ये कोई भी किसी भी व्यक्ति को प्रोवाइड नहीं कराई जाएगी, उनको ये खुद ही लेकर जानी पड़ेगी। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट दोस्तों इसमें कुछ अन्य चीज़ें लेके जानी है महत्वपूर्ण, जिसकी वजह से आपकी जो एंट्री है वह बाधित ना हो, तो मैं आपको सतर्क कर दूं। दोस्तों सबसे पहले आपको मास्क लेकर जाना है जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। उसके बाद दोस्तों आपको ग्लव्स लेके जाना है जो कि इम्पोर्टेंट है भी और नहीं, ये आपके ऊपर है। अगर आप ये ग्लव्स लेके जाना चाहते हैं तो ले जा सकते हैं और नहीं ले जाना चाहते तो नहीं ले जा सकते। उसके बाद दोस्तों अगर आप पानी पीना चाहते हैं तो आपको वाटर बॉटल ज़रूर ले जानी चाहिए, क्योंकि एग्ज़ाम सेंटर वालों ने साफ कहा है कि वह हम लोगों को पानी नहीं पिलाएंगे, यानी वो हमें कोई भी पीने के लिए पानी नहीं देंगे, वो केवल खून चूसने के लिए हैं। ठीक है दोस्तों, तो आपको आप अगर आपको प्यास लगती है तो आपको वाटर बॉटल ज़रूर ले जानी चाहिए, जो कि ट्रांसपेरेंट वाटर बॉटल होगी दोस्तों। आप रंग बिरंगी मत ले जाना, नहीं तो वो वाटर बॉटल बाहर रखवा देते हैं। ठीक है दोस्तों, तो ये ट्रांसपेरेंट वाटर बॉटल लेके जानी है। उसके बाद दोस्तों आपको पर्सनल हैंड सैनिटाइज़र लेके जाना है, जो कि 500 सौ एम एल या 20 एम एल कोई सी भी छोटी सी बोतल लेके जानी है आपको, वो आप ले जा सकते हैं, जो कि ज़रूरी है। उसके बाद दोस्तों आपको बॉल पेन ले जाना है, ब्लू या ब्लैक। उसके बाद दोस्तों आपको एग्ज़ाम रिलेटेड जितने भी डॉक्यूमेंट्स हैं वो सब लेकर जाने हैं। कई स्टूडेंट्स दोस्तों ऐसे होते हैं जो एग्ज़ाम डॉक्यूमेंट्स ले जाना भूल जाते हैं और उसकी वजह से जो उनकी एंट्री है वह उसमें नहीं हो पाती। तो दोस्तों जो आपका एक एग्ज़ाम डॉक्यूमेंट है, या तो आप आधार कार्ड ले जाएं, पैन कार्ड ले जाएं, पहचान पत्र ले जाएं, बैंक की पासबुक ले जाएं। दोस्तों आपको एक डॉक्यूमेंट ज़रूर लेके जाना है और उसकी एक फ़ोटोकॉपी लेके जानी है। उस फ़ोटोकॉपी को दोस्तों आपको अपने कॉल लेटर के साथ स्टेपल कर देनी है, यानी दोस्तों उस पर आपको स्टेपलर करके लेके जानी है। ठीक है दोस्तों, उसके बाद दोस्तों आपको जो है कोरोना का कोविड नाइन्टीन की जो डिक्लेरेशन है सिर्फ वही फिल करनी है। इसमें दोस्तों कोविड नाइन्टीन टेस्ट नहीं है, आपको कोई टेस्ट नहीं करवाना, तो सिर्फ आपको जो डिक्लेरेशन है वह फिल करनी है, कोरोना का टेस्ट ना करवा के जाए। ठीक है दोस्तों, ये जो डिक्लेरेशन है ये आपके कॉल लेटर में ही दी है, इसको आप फिल कर दें याद से। ठीक है दोस्तों, ये थी दोस्तों आज की वीडियो। अगर दोस्तों वीडियो पसंद आए और एग्जाम से रिलेटेड और इन्फॉर्मेशन चाहिए हो तो दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हमारी आने वाली सारी वीडियो, सारी इन्फॉर्मेशन आप तक पहुंच सके। धन्यवाद दोस्तों।